चेहल ने श्रेस से पूछा लगातार तीन चक्के लगा कर छे चक्के के बारे में सोच रहे थे जानिये जवाब नमस्कार भारत और बंगरदेश के 23 टी-20 मैचों की सीरिस का आखरी मैच नागपूर में खेला गया इस मैच में भारत टीम ने पहले बल्लेवाजी करतर निर्धारित 20 ओवर में पांच विकेट के नुकसान पर 114 रनो का स्कोर खड़ा किया बल्ले वाजी में भारत की तरफ से श्रेस अयर ने 33 गेंदों में 12 रनों की तुफानी पारी खेली जिसमें उन्होंने तीन चौका और पांच छक्के लगाए उनके अलावा गेंदो वाजी में भारत की तरफ से दीपक चाहर ने 32 ओवर में 7 रन दे कर हैट्रिक समेथ कुल 6 विकेड लिया इन दोनों खिलाड़ों के वदालत भारत टीम इस मैच को 30 सनों से बांगलादेश को हरा दिया और इसके साथ ही भारत टीम ने श्रिक खला को दो और एक से अपने नाम कर लिया इस मैच को समापत होने के बाद युजविंदर चाहर ने दीपक चाहर और श्रेस अयर का इंटर्विव बी सी सी आई टीवी पर लिया जिसमें इन तीनों खिलाड़ों के बीच क्या बाते होई शेहल ने सबसे पहले धीपक चाहर से कहा कि अपने भेतरीन गेंदवाजी करते हैं मेरा ही रिकॉर्ड तोड़ दी और आपने हैट्टिक भी ले लिया इसके बारे में क्या कहेंगे इसका जवाब देते हैं चीपक चहर ने कहा है टेक का तो मुझे पता भी नहीं चला क्योंकि एक विकेट मैंने उससे पहले वाले ओवर में लिया था बेतरिन गेन वाजी करके मुझे काफी अच्छा मैसूस हो रहा है क्योंकि जब हम घर पर भी बैट कर सोच रहे होते हैं तो यह सचमुच में काफी अनोख है इसके आगे चहल ने श्रेस ऐयर से पूचा लगातार तीन गेंदों पर तीन चक्के लगाने के बारे में सोच रहे थे इसका जवाब देतर श्रेस ऐयर ने कहा मैं च्छ चक्के लगाने के लिए जाने वाला था परन्तु उसने वाइड ऐसा ही करता इसके आगे चहले दीपक चहर से पूछा गिली गेंड से गेंड वाजी करने के अनुभव के बारे में बताए इसका जवाब देते दीपक ने कहा मेरे धिमाग में अच्छे से चल रही थी कि साइड की बांडरी बढ़ी और गती में बदलाव करेंगे मुझे चन् की परसीती में खेलने की आदत हो गई है वहाँ पर तो हर गेंड और और आस और पसीना दोनों आता इस वज़े से ये अनुभव मेरे काम में आ गया